नमर 13 हम शुरू करने लगें बॉक्सेज यह बॉक्सेज की जो बात कर रहे हैं यह असल में HTML के elements की बात कर रहे हैं जैसा कि जब CSS शुरू हुई थी तो शुरू में इन्होंने यह बताया था कि जितने भी HTML के elements होते हैं वो सब के सब क्या होते हैं कि box होते हैं actually हर element अपने box में pack होता है चाहे वो कोई image हो चाहे वो कोई text हो या कोई paragraph हो ultimately एक box होता है और जब तक हम किसी जीज को किसी box में रैप नहीं कर देते हैं हम उस पे styling भी नहीं कर सकते हैं जैसे यह एक website है हमारे पस तो इसमें inspect हम करते हैं और यह select element का बटन दबाते हैं और हम किसी भी element पर hover करेंगे तो यहां पर आपको एक box दिखेगा बावजूद इसके कि box round दिख रहा है यह जो input box है यह थोड़ा सा circle सा दिख रहा है side से ठीक है यह वाला भी थोड़ा सा round दिख रहा है मिसाल के दोर पर controlling the size of boxes कि अब यह वाले जो boxes हैं इनके size को हम कैसे control कर सकते हैं इनकी width height को हम कम ज्यादा कैसे कर सकते हैं अच्छा फिर box model for border margin and padding अब यह जो box है ना वो बनता किन चीजों से और उस box में यह border margin padding शामिल होते हैं तो इसका अगर किसी भी box को अपने display करना है या hide करना है तो वो हम कैसे कर सकते हैं again यहाँ पे जो box यहाँ पे जो box की बात हो रही है वो किसी भी html element की बात हो रही है तो यहाँ पे जब लीग है कि at the beginning of this section of css you saw how css treat such html elements as if it lives in its own box okay css html elements को ऐसे treat करता है कि हर html element अपने box के अंदर रहता है okay you can set several properties that affect the appearance of these boxes in this chapter you will see how to control the dimension of boxes create border around boxes set margin and padding around the boxes show and hide boxes तो यह चार चीज़ें जो इसने दुबारा से बदाया कि यह हम पढ़ने लगे हैं अच्छा यह एक चुन्नी मुन्नी सी इसने website बनाई है आप ने भी कोशिश करनी है कि यह chapter by the end of this chapter यह website इस website को देख कर आप just खुद से ऐसी website बना लें ठीक है जिसके उपर class लगी भी है box तो उस div को इसने क्या दे दिये है height दे दिये 300 और width भी दे दिये 300 तो यह square box की शकल इख्तियार कर गिये है और इसको एक अदर background color इसने दे दिये ठीक है यह background color जो वो pink है kind of और यह pink आपको दिख रहा है box अच्छा फिर उस div के अंदर एक paragraph मौझूद है जिसकी height 75% है यहाँ पे इसने pixel में दिया है height विर्थ और यहाँ पे percent में दिया है तो आप देखें इसकी जो gray box है यह अंदर वाले जो gray box है उसकी जो width और height है वो 75% है as compared to its parents अच्छा अच्छा यह pixel और percentage तो हमने देख लिया हम यह EM discuss कर चुके है न कोई मुझे बता पाएगा EM क्या होता है अगर मैं 1 EM देता हूँ या 2 EM देता हूँ इसका क्या मतलब है कोई बता पाएगा मुझे अच्छा फॉन्ट वाली चेक्टर में हम यह पढ़ चुके है राइट अच्छा उसके बाद मारे पाएगा अच्छा लिमिटिंग विर्थ के एक तो हमने बताया के एर फिक्स हमने कहा दिया के विर्थ आपकी क्या होगी ट्रींडर्ड पिक्सल हो गई या फॉरंडर्ड पिक्सल हो गई लेकिन हम यह भी बता सकते हैं के लिक्षा आपका जोगा स्क्रीन का साइज है उसके एकॉर्डिंगली क्या होता है आपका बॉक्स अपने साइज को एडजेस्ट करता है मिसाल के दौर पे अगर मैं एक हच वन बनाता हूँ ठीक है या एक पैरग्राफ बनाता हूँ तो उसकी जो विर्थ होगी वो बाइ डिफॉल्ट हंड्रेट परसंट होगी स्क्रीन का जो भी साइज होगा उसकी हंड्रेट परसंट होगी यानि कि हजार पिक्सल होगी अगर अब जैसे जैसे अभी मैंने कोई उसके विर्थ हाइट कुछ भी नहीं लगाया अब जैसे जैसे मैं स्क्रीन का साइज छोटा करता जाओंगा या उसको मैं किसी छोटी स्क्रीन वाले डिवाइस पर उपन करूँगा तो आटमेटिकली उसकी विर्थ कम हो जाएगी ठीक है क्योंकि वो 100% है तो जितना भी स्क्रीन का साइज होगा वही उसका भी साइज होगा अब वो कम होगा तो मैं अगर ये चाहता हूँ कि वो एक खास हद तक कम हो उसके बाद वो मजीद कम ना हो तो मैं उसको मिन विर्थ बताऊंगा ठीक है इसको हम कोशिश करते हैं लगा के हम भी देख लें आपर चलो एक निया बना लेते हैं इसमें बॉक्स मैंने कर दिस हेडिंग और एक यहां पर पराग्राफ बना दिया मैंने और पराग्राफ में यहां से मैं यह पूरी लाइन कॉपी करके लिए आता हूँ ठीक है एक हैडिंग एक पराग्राफ है यहां ज्यादा कुछ नहीं है इसमें अच्छा और मैं क्या करता हूँ साथ साथ यहां पर स्टाइल का टैग लगा लेता हूँ और मैं कहता हूँ कि गूऔ हम पर पे कुछ लगाना कव्य भया है अभी लगा भी लगा नहीं ड़ाू नहीं और पर पश्वर पर भी कुछ ना दूल कि लगा हूं गो अच्छा इसको मैं लाइफ करता हो जा अच्छा एच वान पर बैग्ग्राउंड कलर देता हूं ताकि पता चले कि कहा तक है एच वन साइए बैग्राउंड कलर यह वाला देते इसको ठीक है तो यह आपको दिखना शुरू हो गया है कि बैग्राउंड कलर ना जहां तक इस एलिमेंट का साइज है वहां तक बैग्राउंड कलर जाहिर है फील होगा आपको इसी तरह मैं पैरग्राउंड के उपर भी बैग्राउंड कलर एक डिफाइन कर देता हूं ठीक है तो यह दोनों आपको दिखना शुरू हो गए कि यह एलिमेंट कहां तक महजूद है अच्छा अब अगर मैं अपने स्क्रीन का साइज छोटा या बड़ा करूंगा अगर मैं रिस्पॉंसिफ पे चला जाता हूं और रिस्पॉंसिफ पे जाके मैं स्क्रीन का साइज चोटा बड़ा करूंगा तो मेरा एलिमेंट भी साथ सा चोटा हो रहा है और अगर पैराग्राफ के केस में आप देखें तो टेक्स ना रैप होके नीचे भी आ रहा है ठीक है टेक्स रैप होके नीचे भी आ रहा है और एक पॉइंट ऐसा हैगा कि मेरा जो पूरा का पूर टेक्स्ट है वो सिंगल रो में हो जाएगा और आप हैडिंग को देखें हैडिंग अपने बॉक्स से ओवर्फलो हो जाएगी क्योंकि अब हैडिंग का जो साइज है वो इतना भी नहीं बचा है कि एक वर्ड को वो कंटेंड कर सके ठीक है है यह लॉंग वर्ड तो इस वर्ड प्रफ न एक लाइन में हो चुका होगा तो सब्सक्राइब अब मैं फॉर के वाले साइज पर आता हूं न तो मेरा पूरा का पूरा परग्राफ आल्मोस्ट एक लाइन में आ चुका है ठीक है यह मैं 4K पे हो और यह मैं मैं लैप्टॉप लार्ज पर आ जाता हूं तो लैप्टॉप लारज जो है वह आम तो पर स्क्रीन का साइज रहता है 2440 तो वैल अब मैं च्छाहता हूं मैं चाहता हूं कि جब जो मेरे जो पाराग्राफ के साइज है वो जीवा मिनिमुम एक हथ तक चोटा जो जो एक हथ तक चोटा हो!' हुआ, है यह जो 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 जितनाît हो पर जितना आता है, सही है अधि ज्यादा छोटा नहों इस से ज्यादा अगर छोटा होता है तो स्क्रॉल आजए मेरे पास होरिजॉंटल स्क्रॉल आजए तो मैं यहां पर जा कि इसको बता दूंगा कि भाई पाराग्राफ की जो मिनिमम विर्थ है वो है चालिस इम सही हैझारि यहन् 있 कालेस कारेक्टर एक लाइन में आए मिनिममम उससे कम जाने की जरूरत नहीं है है सो चालिस कारेक्टर जो यह चालिस कैरेक्टर मैंने बहुत ज्यादा बता दिया कि इसको देखो यहां पे आकर यह स्टॉप हो जाता है नहीं इसको मुझे चालिस से ख़़दा कम करना चाहिए क्योंकि जहां पे मैं रोकना चाहरा था था वो यह जगा नहीं है मैं यहां तक रोकना चाह रहा हूँ इसको यह साइज आफ तक है न यहां तक रोकना चाह रहा हूँ तो सही है अभी यह यहां पर रुकता है इन के उपर रुकता है तो मुझे शायद और चार पांच 25 कर देता है उसको यह 23 बल गया अब ये बिलकुल मेरे desired जगा पर ये रुका है बिलकुल मेरे desired जगा पर ये रुक गया गया अब इस से ये छोटा नहीं होगा अगर इसको मैं refresh करूंगा ना या पर scroll आ जाएगा horizontal scroll ये show कर देगा उससे कम नहीं जाता है अच्छा इसी तरीके से मैं चाहता हूँ कि यार जो म heading का size जो 32 pixel होता है ठीक है यानि 2 EM के बराबर होता है तो यहां पर अगर मैं same size लगाना चाहूंगा तो मैं 23 का half करके दोंगा मैं यानि कि मैं इसको क्या दोंगा मैं 11.5 EM दोंगा मैं तो मैंने कहा कि min dash width equals to 11.5 EM ठीक है तो 11.5 EM ये भी बिलकुल सेम जगा पर आके रुकेगा इससे छोटा नहीं होगा अब ये ठीक है अच्छा इसी तरह maximum width भी देखें इसकी क्या है बहुत ज़्यादा maximum width है अब मैं चाहता हूँ कि मेरा paragraph ना at least तीन लाइनों में नज़र आए यानि यहां तक नज़र आए ठीक है तीन लाइनों में at least नज़र आए और यहां मतलब width property करके जो है यहां पर रुक जाए बस इससे आगे ना चाहिए तो मैं इसको एक maximum width भी दे दूँगा कि उससे फिर यह आगी नहीं जाएगा max और मैं इसको कह देता हूँ कि भाई पच्पनीयम नहीं पच्पनीयम जाद होगे कि यह इस पर मैक्सिमम पर अप्लाइ नहीं हो रहा किया अच्छा मैंने लगा वह अप्लाइ हो रही है अज़ आप अज़ आप अज़ आप बड़ा होता है ना मैं अज़र लैपटॉप लार्ज पर जाता हूँ यह टैबलेट पर जाता हूँ तो यह मेरे पास पैलाग्राफ एट लिस्ट यह मुझे बाइद वे तीन लाइन में चाहिए था जो साइज आफ लिखा वादा वहाँ तक चाहिए था मुझे तो मैं इसको थोड़ा बढ़ा के अपने मरजी का कर लेता हूँ चालेस एम से थोड़ा जहां तक मुझे चाहिए था ठीक है कि तीन लाइन में अट लिस्ट मेरा देखे तो यह एक लिए टीश ऐम बनता है ठीक है ऐ फॉर्टी सिक सिएम बनता है मैं चाहता हूं इस से ज्यादा जो है न मेरा पैराग्राफ का साइज बड़ा ना हूँ सभी है क्योंकि इस से ज्यादा अगर पैराग्राफ का साइज बड़ा होता है तो वो पैराग्राफ बिल्कुल एक लाइन में हो जाएगा जो कि that is not good for me अच्छा मैं उपर वाले को भी मुझे इसके रेलेवेंट ही देना है कुछ ना कुछ क्योंकि उपर वाले की जो मैक्सिमम साइज इसका कोई लिमिट नहीं है अगर मेरे स्क्रीन मतलब 2000 पिक्सल का भी हो जाए तो हुआ च्छा बिल्कुल एक्जैटली इस जगा पर आके यह भी रुख जाता है तो यहां पर यह मिनिमिमम्म हो गया इससे चोटा नहीं होगा बी और यहां पर यह मैक्सिममम फिर्थ को हम ने अच्छा से पढ़ लिया कैसे होता है अब हम आजाते हैं अपनी बुक में दुबारा से अच्छा सेम फिनामेना जो है आपके बस वह हाइट में भी है मिनिमम और मैक्सिमम हाइट हो सकती है ठीक है इसको मेरे खाले लगा के देखने ही जरूत नहीं है यह तो देख चुके हैं जो विर्थ में जो फिनामेना सेम वही चीज हाइट में भी है बट यह जाहर है वर्टिकली यह चीज़ कर रहोगा अच्छा उसके बाद है ओवर फ्लोइंग कॉंटेंट कॉंटेंट का ओवर फ्ल अगर कॉंटेंट मैंने बॉक्सका साइस चोटा किया और कॉंटेंट का साइस बड़ा किया बिसाल और मिए यहां पे आएंकर पेर Thousand Ettie कॉरह को बिता नहीं होता है एब मैं इसकी अगर हाई को कम कर दोंगा earlier मैं इस पे आता हूं और इसकी height को आके मैं कम कर दूंगा मजीद इसके height वैसे अभी apply नहीं हुई भी है मैंने का height आपकी ना 200 pixel से जादा नहीं होनी चाहिए यानि 200 pixel तो वैसी बहुत जादा होगा है इसकी height मैं इतनी कम करता हूँ कि इसका content उसमें ना आ सके ठीक है लेकिन जब इसको मैं छोटा करता हूँ तो एक certain point पर आगे क्या होता है इसका content box से थोड़ा सा बाहर आ जाता है ठीक है यह मैंने बताने के लिए कि लिए है आम तो पर तो इसकी जरूरत इस तरह से नहीं कर रहे होते हैं लेकिन यह मैंने आपको समझाने के लिए इसका size जानबूच के सोड़ा छोटा किया तो इसका जो content बाहर आ रहा है इसके box से बालकि इसको मैं यहां पर भी आगे high 85 pixel कर देता हूँ तो अब यह इसको हम क्या कर सकते हैं तो इसके लिए हमारे पास तीन strategies होती है कि हमने क्या करना है अच्छा नमबर एक हम करते है overflow hidden कि जितना part overflow हो गया अपने box से बाहर आ गया उसको hide कर दो अब दूसरे हम कर सकते है overflow scroll scroll से क्या होता है कि जैसे ही content बाहर आने लगता है तो वो क्या करता है देखते हैं दोनों को कि क्या चक्कर अच्छा मैं यहाँ पर आता हूँ तो मैंने क्या किया मैंने इस paragraph को आके बोला कि भाई आप क्या हो जोगे overflow hidden overflow hidden करने से क्या हूँ आप देखें जितना part देखें जैसे जैसे पार्ट यह बाहर जाएगा ना उस पार्ट को यह चुपा देगा उस पार्ट को इसने गाइब कर दिया इसक्रीन पर नजरी नहीं आ रहा ठीक है अच्छा उसके लावा में क्या अगर सकता हूँ overflow को scroll कर सकता हूँ ठीक है अच्छा overflow को scroll करने से आप देखें क्या हुआ यहाँ पे scroll bar बनावा गया ठीक है यहाँ पे scroll bar बनावा गया अच्छा अब एक scroll bar बनावा जब आता है ना हमारे पस तो यह तो mobile phone में इस तरह का आएगा scroll bar लेकिन computer device में क्या आएगा scroll bar कुछ इस तरह का आएगा अब note करें ठीक है scroll bar बनावा आ रहा है बाई default बनावा ही आ जाएगा तो हम क्या कर सकते है इस scroll bar की जो properties है उसको हम बाद में change कर सकते हैं उसको अपनी मर्जी का scroll bar दिखाने के लिए अच्छा फिल लेकिन मैं क्या करूंगा इसमें जो है ना मैं scroll नहीं लगाँँगा इसमें overflow x और overflow y दो अलग अलग चीज़ है ठीक है overflow हमारे case में अभी जो हो रहा है वह overflow y हो रहा है ठीक है overflow y का मतलब है कि नीचे की तरफ बाहर आ रहा है ठीक है this is called overflow y ठीक है overflow y जैसे मैंने किया तो इस वह जस्ट के उपर scroll आ रहा है ठीक है एक्स के उपर scroll नहीं आ रहा है अगर इस तरही से बाहर निकल रहा होता ना horizontally अगर यह बाहर निकल रहा होता तो फिर हम इस पर क्या लगाते overflow x लगाते है ठीक है sometime हम दोनों लगाते जाहेंगे कब हम hidden करना चाहेंगे यह different cases में यह vary करता है ठीक है अच्छा यह दो ही है hidden है और scroll है तीसरा कोई नहीं है मैं तीन बोल गया था शुरू के ना अच्छा जी अब हम देख लेते हैं कि यह box model क्या चीज है border margin और padding से मिलके box तयार होता है every box has three available properties that can be adjusted to control its appearance उसको appearance को change करने के लिए हमें इनको छेड़ना पड़ता है most of the time सबसे पहले border होता है every box has a border even if it is not visible or it's specified to zero pixel the border separate the edge of one box from another border border क्या करता है border edge होता है किसी भी element का ठीक है मिसाल के तोर पर अगर मैं यहां पर आऊँ इस paragraph के उपर तो इस paragraph का जो मेरे पास border है वो वो इस जगह पर कहीं पर लाए कर रहोगा ना ठीक है इस जगह पर कहीं पर लाए कर रहोगा जो अच्छा यह वो edge है मिसाल के दूर पे इस paragraph का जो background color है वो background color और यह white color इसके जाहरे इस contain किया हुए बॉर्डर ने इस paragraph को अच्छा contain किया हुए जब इस paragraph का जो background color है वो बाहर नहीं निकल रहा है ठीक है एक boundary बनी भी नजर आ रही है मैं कि यहीं तक है यह border अच्छा इस border को हम खतम नहीं कर सकते ठीक है अब जाहरे खतम करेंगे तो फिर उसको पता किसे चलेगा कि कहां तक का background color डालना है ठीक है border से ही उसको पता चलता है यहां तक यह element खतम हो रहा है उस border को हम खतम नहीं कर सकते ठीक है उसको हम zero pixel कर सकते हैं बॉर्डर को तो वो विजिबल नहीं होगा अगर मिसाल के दौर पे मैं यहां पर आता हूँ और मैं बोलता हूँ कि यार बॉर्डर वन पिक्सल सॉल्ड ठीक है तो यह बॉर्डर मुझे नजर आने लगी है क्योंकि मैंने वन पिक्सल कर दिया है इसको अगर मैं इसको जीरो पिक्सल कर दूँगा यह मैंने इसको जीरो पिक्सल कर दिया तो क्या होगा यह बॉर्डर मुझे नजर नहीं आएगा तो मैं इसको जीरो पिक्सल कर सकता हूँ बट मैं इसको खतम नहीं कर सकता है अच्छा दूसरी चीज़ है मार्जिन के बारे में लिखा है इन्होंने मा margin क्या होता है border के बाहर की साइड grow करता है मिसाल के तौर पे अगर मैं कहता हूँ margin 10 pixel तो वो border के बाहर 10 pixel extra लेगा ठीक है जितना box का size है वो अपनी जगा रहेगा लेकिन border के बाहर की साइड वो 10 pixel extra लेकर अपने आपको grow कर लेगा अच्छा you can set width of a margin to create gap between the border of two adjacent boxes अच्छा उसका नतीज़ा क्या होता है कि अगर दो boxes बने वे मिसाल के दौर पर मैं पैराग्राफ को जड़ा दो तीन पैराग्राफ बना लेता हूँ नीचे हैं अच्छा तो आप नोट करें पैराग्राफ पे by default कुछ ना कुछ margin apply हुआ है अगर मैं आपको दिखाओं यह देख रहे हैं आप यह जो हलका सा यहाँ पर पिंक कलर का जो दिख रहे हैं देट इस margin ठीक है तो पैराग्राफ के उपर कुछ ना कुछ margin टॉप पे और बॉटम पे पहले से अप्लाय हुआ है अच्छा अगर आपको इसको देखना होता है तो आप क्या करते हैं सब पे यह 16 पिक्सल का margin टॉप पे और 16 पिक्सल का margin बॉटम पे लगा वे अच्छा इस margin को मैं कम या ज्यादा आप्यसली कर सकता हूं अच्छा अभी इसमें सिर्फ टॉप और बॉटम पे लगा वे साइड़ में लगा वा तो अब मैं क्या करता हूं कि यहां पे कुछ जा बलके मैं डिव बना देता हूं ना दुवादद ठीक है मैं ने तीन यहां पे बॉक्स बना दी हैं डिव बैक्राउंड कलर ने दिया मैं इसको इसलिए नजर नहीं आ रहा हूं ठीक है यह ब्राउन कलर के मेरे पास तीन बॉक्स बने वहा हैं अच्छा लेकिन अब आप नोट करें यह बॉक्स जो है इतने ज्यादा आपस में चपके हैं ऐसा फिल नहीं हो रहा है कि यह तीन अलग अलग बॉक्स बॉक्स है अच्छा पूरी विट्ट ले लेता है अगर मैं इसको आके चेंज कर दूं और मैं इसको आकर बोलूंगे भाई आपना ब्लॉक एलिमेंट नहीं होगे आप आप इन लाइन ब्लॉक हो जाओगे डिस्प्ले इन लाइन ब्लॉक तो अब क्या होता है यह बॉक्स साइड बाइसाइड आ चाह रहा हूं यह इस दिस्टेंस को मैं बढ़ाना चाहा हूं तो उसके लिए मैं किस चीज का मारजन का क्यार गू ठीक है तो तीनों ने ले लिया ये तो मैं यहाप आके क्या करूंगा यही वाली प्रॉपर्टी मैं यहाप लगा दूँगा डिस्प्ले इन लाइन ब्लॉक किया था मैंने इसको और margin 10 पिक्सल अच्छा तो अब आप क्या देखेंगे अब आप यह देखेंगे जब मैं इसको सेलेक्ट करूंगा और मैं computed पे जब जाओंगा तो यहाप देखें दस पिक्सल margin चारो साइड पे इसने ले लिया है ठीक है अच्छा एक चीज़ यहापर समझने वाली यह है कि यह box का जो भी size था मेरे ठीक है computed में अगर आप जाते हैं तो आप देखेंगे पूरा box model आपको असल में यहापर दिखा रहा है ठीक है तो यह box का size अभी भी 300 बाई 300 है लेकिन यह जो margin है ना 10 पिक्सल यह इसमें add up हुआ है ऐसा नहीं हुआ कि box का size कम हो गया और यह 10 पिक्सल म extra है जो मैंने margin के तौर पर इसमें add किया है तो यह overall box का जो size है अगर मैं margin के साथ इसको count करूं तो इस कोने से लेके इस कोने तक यह 320 पिक्सल है तो यह 320 पिक्सल इसकी height इस वक्त और विर्थ दोनों क्योंके height और विर्थ दोनों पर ही margin चारों साइड है तो इसकी height भी 320 हो चुकी है ठीक है तो यह margin था भई दो boxes को आपस में कितना दूर रखना है यह दो elements को आपस में कितना दूर रखना है वो इससे हम decide कर रहे होते हैं अच्छा padding is the space between the border of a box and any content contained within it adding padding can increase the readability of its content अब padding क्या चीज होती है वो हम जरा discover कर लेते हैं कि padding का क्या वो है अच्छा padding जो है ना वो margin के अंदर होती है देखो यह मेरा box है और यह border है border भी 0 pixel है तो इसलिए नजर नहीं आ रहा है तो मैं काम करता हूं border को भी कुछ ना कुछ size दे देता हूं ठीक है मैंने का कि यार border 2 pixel solid gray सभी टू पिक्सल नहीं चलों इसको 5 pixel कर देता हूं सभी है तो आप देखें इन सब बॉर्डर बनावा भी आगए अब मैं यहा पर जाता हूं अगर तो 300 pixel का box है padding कुछ भी नहीं है पांच पिक्सल का border है और 10 pixel का margin है अचा यह तो border भी क्या होता है box के overall size में add up होता है तो इसका मतलब क्या हुआ कि अब यह box का overall size कितना हो गया margin के साथ मिला कर यह 300,300 यह था और 15 और 15 तीस तो 330 pixel इसकी height हो गई है और 330 pixel इसकी विर्ट हो गई है margin समेत हमेशा यह add up होता है जो भी हम चीज़ें इस पे लगाएंगे margin, padding और border यह तीनों चीज़ें इस पे add up होती है अचा अब padding का काम क्या होता है कि content और border इसके दर्मियान में वो आके add up होता है आप note कर रहे हैं यह content है मेरा यह border है अचा तो इसकी example शायद इस div में अच्छी तरह से ना हो पाए तो इसकी जो example है वो हम किसमें देखते हैं अगर कि इस paragraph में करके देखते हैं अचा इस paragraph की अगर हम बात करें तो आप गोर करेंगे तो यह अपने दिवार के साथ बिल्कुल चिपका हो है text and that is not good ठीक है अगर इस heading की भी हम बात करें तो यह बिल्कुल अपने border के साथ ना अपने दिवार के साथ बिल्कुल चिपका हो है ठीक है अगर मुझे इस चीज को चेंज करना है इस चीज को थोड़ा सा इंप्रूफ करना है अगर तो मैं वो काम क्या करूँगा मैं वो काम क क्या हुआ है नतीजह यह वो है कि जो नीचे वाला distance था यहां वाला वो बहुत ज्यादा increase हो गया है ठीक है मैं चाहता हूँ कि सिर्फ नीचे वाला यह increase ना हो सिर्फ इस वाले side से और top से जो जो जगाओं से इसको मसला हुआ है उस दो जगाओं से यह सिर्फ चेंज करें अपने आपको ठीक है computer में जाके मैं इसका जाहिजा लेता हूँ तो यह इसका जो size है यह ऐसा वाला है अच्छा इसका जो size है वो जाहर है थोड़ा सा कम भी होगा ठीक है overflow भी करेंगा यह तो overflow मैंने scroll तो लगा दिया था यह scroll क्यों नहीं रहाँ नहीं लगाया था क्या है overflow y scroll तो यह overflow भी करेंगा तो मैं इस हिसाब से इसको जहन में रखते हुए मैं उसको लगाऊंगा पैडिंग ठीक है अब मैं पैडिंग लगा कर देखता हूँ कि क्या अभी भी वो दोनों side से बाहर निकल रहा है घम्त लिए मैं तैडिंग शड्रूंग क realization नहीं शय ककर एम ठीक है बिन और फैट्री में चाराईट से एवन ली मुझे ले रहा है अच्या लेकिन जब साइस सकरीन का बड़ा होते तो कि थोड़ा सा कटोल जाता हूं लगा है तो तो आपने क्ने पैडिंग देने से क्या हो अब मैं वापिस computer में जाता हूँ और मैं यहां पर आके box का size देखता हूँ तो जो box का size था वो ही है ठीक है अच्छा height तो इसकी 85 pixel ही है box की क्योंकि मैंने height को fix किया हूँ है यहां पर 85 ही बता रहा है ठीक है लेकिन इसकी विर्थ जो है आप देखो यह कम ज्यादा हो रही है ठीक है नोट कर रहे हैं computer में नंबर चेंज हो रहा है मिनिमम इसने कहां तक जाना है जो मैंने मिनिमम साइट किया है 40 E.M. जा जो भी वहां तक इसने जाना है minimum उससे नीचे इसने फिर नहीं जाना है ठीक है यह अमने देख लिया कि जो मेरी विर्थ है जो बॉक्स का वो चेंज हो रहा है हाइट मेरी फिक्स है अच्छा उसके लावा मिसाल के तौर पर एट एनी गिवन टाइम जो भी विर्थ होगी या जो भी हाइट होगी उस पर यह पैडिंग एड़ अड़ ओरी है ठीक है मिसाल क 1.7.9 12 पिक्सल का मार्जन और 16 पिक्सल का यह नीचे मारें इन दोनों को भी अड़क कर लो अफिक है तो 16-16 22 और 22 इतना हुआ है यह वावन पिक्सल तो बावन पिक्सल इन इस 85 के इलावा यह पावन पिक्सल इसके अंदर एड़एड हैं सही है वैसे हमने 25 कि यह लेकिन अच्छा वोई जी एहमद सिद्दिकी हैंड रेस किया मैं अपने अच्छा जी मैं आपकी अटेंडन्स करने लगा होगी बाई दो अच्छा जी तो यह पैडिंग भी अपने देख लिया एच वन पर भी वैडिंग कुछ ने कुछ अप्लाए कर लेते हैं दो 225 ख वह पैडिंग लगादो 10 पिक्सले सिक्राइब अच्छा पैडिंग पिक्सलमें जरूरी नहीं है थोड़ा सा clean feel कर आ रहा है और थोड़ा सा readability की बढ़ गई है तो padding में इसने यहां पर भी जिकर किया है book में किया होता है कि readability increase हो जाती है अच्छा और उसके लावब जो buttons वगर हम बनाते हैं most of the time उस buttons के अंदर भी नहीं हमें उस button को बल्कि हम कुछ button यहां पर बना की देख लेते हैं यहां पर मैं आता हूं बटन वन बटन टू बटन थ्री ऐसे मैंने buttons बनाया है मिसाल के वह ठीक है वो डिव भी हो सकता है वह actual button भी हो सकते हैं चलो दो को मैं actual button मना देता हूं सभी और इन सब को मैं class क्या देता हूं कि लास मैंने इन सब को देदी button अच्छा अब मैं यहां पर आकर देखूंगा तो अभी तो यहां पर कुछ button जैसा मुझे देख रहा नहीं है यह बटन दो ही क्यों दिख रहे हैं मुझे यहां पर मुझे एक अधर ब्यार देना पड़ेगा ताकि इसको पता चल जाए कि यह button जो हो ऐसे है ना कैसे अच्छा तो यह दो बटन मैंने डिव से बनाने और दो बटन मैंने वैसे बनाने इन बटन को दर हम देखते हैं कि भी क्या दरना है मैंने मैंने खाप ग्रे ग्रेंगा बटन वोग मैंने खाप यह दो टोना सानाइट इस तै ठीक है और बॉर्डर रेडियस इसका जो हम सैट कर लेते हैं तेन परसेंट ठीक है अच्छा यह जो डिव है इसकी विर्थ बहुत ज्यादा है तो इसको मुझे क्या करना पड़ेगा डिस्प्ले इन लाइन ब्लॉक करना पड़ेगा ठीक है ताकि यह सब ना एक जैसे हो जाए अच्छा तो अब यह देंगा दो मैंने डिव के साथ बना दिया बटन और दो मैंने एक्चुल बटन के साथ बना दिया बटन अच्छा इस पे जो बॉडर रेडियस मुझे पिक्सल में देना होगा तो यह परसेंटेज में वह थोड़ा सा गड़बर हो जी अच्छा अब आप देखें चक्कर क्या हुआ वह यहां पर कि यह बटन बंतो गया मेरे पास बट यह बटन जो है वह अपने बॉडर के साथ बहुत ज्यादा चपका वह इसका जो टेक्स्ट तो इस मुझे बहुत ही सिंपल एक अंसर इसका कि इस में मुझे क्या देना है कुछना कुछ पैड़िंग इसको प्रोवाइड करनी है हुछ ना कॉछ पैडिंग जैसा ही मैं ड़को प्रोवाइड यह अशनमक से बिलकुल बहतर में दिखना लग जाएगा ठीग है अब यह बहतर लग रहा है और बटन जैसा फील कर आ रहा है तो मैंने इसको क्या दे दिया है इसको आपस में दूर करना है इन बटन्स को मुझे आपस में दूर करना है तो मैं क्या गरूँगा इन बटन्स को मैं मार्जन दूँगा मार्जन अमेरिका 10 पिक्सल तो यह आपस में दूर हो गया अच्छा इस्टिल मुझे आपस में दूर करना है सिर्फसको horizontally करना है तो फिर मैं क्या करूँगा फिर मैं चार साइट के मार्जिन को होते हैं वो अलग-अलग भी दे सकता हूँ, ठीक है अभी वो आगे आ भी जाएगा कि चारों साइट का मारजन अलग-अलग दे सकता हूँ तो मैंने कहा कि यार अच्छा ये जो सबसे पहला का मारजन को तो मैंने जिरो पिक्सल कोप जीरो पिक्सल ओगा धिए फिर उसके बाद जो राइट होगा मैंने एक भाई आप 10 पिक्सल लेख और तो आप देखेंगे कि जब मैंस को computer पर लेकर जाओंगा, तो सिर्फ, 2 side पर margin लगाएं, इसके left पर right पर, ठीक है, देखें, top और bottom पर नहाँ margin नहीं लगावाओँ, यह पर 5 है, top पर कुछ भी नहीं है, bottom पर कुछ भी नहीं है, और इसके, जब मैं हवर करूंगा तो भी आपको यही चीज देखने को भी लेगी कि सिर्फ दोनों साइडों पर मारजन लगावा है टॉप पर बॉटम पर कुछ भी नहीं लगावा अच्छा तो यह अमने मारजन को भी देख लिया डिसकस कर लिया अच्छा यहां पर नोंने ये बात मैंशन भी की विये जो मैं बता रहा हूँ आपको कि इस पेसिफाई विर्थ ऑफ बॉक्स देन दा बॉर्डर एंड दा मारजन एंड पैडिंग देविल एड अप टु इट्स विर्थ और हाइट कि जो भी आपने पहले बॉक्स की विर्थ बताई फिर उसके बाद उस पे बॉर्डर भी लगा दिया मारजन भी लगा दिया पैडिंग लगा दिया तो ये तीनों चीजें बॉक्स की जो करंट विर्थ होगी जो भी आपने सैट की विये उसमें एड़ अप होगी है ठीक है जी अच्छा ये पैडिंग के बगएर और पैडिंग के साथ इन्होंने दो पैड़ाग्राफ बना कर दिखा हैं तो इसमें एक वाज़े फर्क नजर आ रहा है जो आपने अभी यहां पर experience भी किया थोड़े दिर पहले coding में ठीक है जी अच्छा बॉर्डर विर्थ के बारे में कुछ बात हो रही है आपर जैसे अक्सर मैं बॉर्डर लगा रहा हूँ तो मैं लिखता हूँ कि बॉर्डर वन पिक्सल सॉलिड ब्लैक ठीक है तो वो शॉर्ट हैंड है ये प्रॉपर की विर्थ बताना चाहरे है ठीक है आप कलर वगरा और बाकी चीज़े स्टाइल वगरा नहीं बताना चाहरे है अब सिर्फ बॉर्डर की विर्थ बताना चाहरे है तो आप लिखेंगे बॉर्डर विर्थ और इसके अंदर तीन ऑप्शन है थिन मीडियम एंड थिक या आप इसको pixel में भी दे सकते हैं, यहां पे देखें, इसने देकर बताया है, पिक्सल में, अच्छा, क्यूंकि बॉर्डर चार साइड का होता है, तो आप चारों साइड के बॉर्डर को अलग-अलग size भी दे सकते हैं, और यह कैसे चलेगा, यह clockwise चलेगा, one pixel का मतलब है top, ठीक है, result आपको शायद देख पा रहा होगा, कि देखें, सबसे पहला, जो लास्ट वाला है ना, paragraph नंबर थ्री, यह नहीं paragraph नंबर थ्री, लास्ट वाला paragraph, इसमें आप देखें, टॉप का one pixel, फिर उसके बाद, राइट का four pixel, ठीक है, clockwise चल रहा है, तो राइट यहां पर आएगा, उसके बाद second, उसके बाद bottom का है 12 pixel, नीचे 12 pixel आगया, उसके बाद left आता है, left का दोबारा से 12 pixel, जो इस तरफ इसने दिया है, वो इस तरफ भी दिया, तो चारो साइट के border का साइज आप अलग-अलग भी दे सकते हैं, ठीक है, इस परफेक्टली फाइन, और most of the time इसकी जर अच्छा, border का जैसे ही आप size बताएंगे, तो border visible हो जाएगा, बट उस border का style क्या होगा, क्या वो solid होगा, ठीक है, solid का मतलब है, वो सीधी line होगी है, कोई उसमें, बीच में, कोई variation नहीं होगी, या वो dotted होगा, ठीक है, dot dot करके वो border बना रहा होगा, या dash होगा, ठीक है, dash dash करके border बन रहा होगा, double line हो सकती है, groove हो सकता है, ठीक है, in set, out set, ये सब हो सकता है, ठीक है, in set का मतलब होता है, कि थोड़ा अंदर धसावा feel होगा, या out set का मतलब होता है, कि थोड़ा बाहर निक प्रइद तो आप क्या और झाच कोई सा भी कलर बताने का तरीका इसतमाल कर सकतें थे क्या आप कहेंगे रेड्ब्लु या हैकस गोड़ में के चार साइड का होता है तो इसमें भी आप अलग अलग कलर बता सकते हैं चार साइडों के लिए सबसे पहला वला क्या होगा सबसे पहला वला टॉप होगा ठीक है जो सेकंड वह राइट होगा फिर उसके बाद जो बॉटम होगा फिर उसके बाद जो लेफ्ट होगा ठीक है तो एक लॉक वाइस चलता है यह तो इसको हम BORDER TOP COLOR BORDER RIGHT COLOR BORDER BOTTOM COLOR ठीक है ऐसे भी बता सकते हैं तो जस्ट अगर आपने BORDER का COLOR बताना है तो आप वो ऐसे करके बता सकते हैं अचा है लास्त में सने SHORT HAND बता दिया BORDER का ठीक है भई कि THREE PIXEL Dotted और रेड या वन पिक्सल सॉलिड ब्लैक ऐसे करके आप शॉर्ट हेंड भी लिख सकते हैं अगर आप सिंपल बॉर्डर कोई लगाना चाह रहे हैं तो और ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज कोई नहीं है तो ठीक है अच्छा पैडिंग हमने लगाना देख लिए कि पैडिंग क कर सकते हो मैं कहूंगा पैडिंग टॉप तो सिर्फ टॉप पर अपलाए होगा कहीं और पर भी नहीं होगा ठीक है मार्जिन भी इसी तरह हम देख सकते हैं चार साइड मार्जिन होता है चारो साइड का मार्जिन अलग अलग दे सकते हैं ठीक है यहां पे इनोंने 20 पिक्सल लिखा है तो चारो साइट 20-20 पिक्सल ले गई है तो एक पहला पहला ग्राफ है बगएर मार्जन के दूसरा है मार्जन के साथ तो अब देखें ये साइट से थोड़ा ग्रो हो गया है तो इस वज़े से थोड़ा सा ये राइट पे हो के नजर आ रहा है मुझे अच्छा जी सेंटरिंग कॉंटेंट कॉंटेंट को सेंटर कैसे किया जाए तो ये जो तरीका है ना ये थोड़ा सा पुराना हो गया है सेंटर करने के लिए इस्टिल ये काम करेगा मतलब इसने क्या किया है मार्जन को एक तरफ से टेंट पिकसल किया है दूसरे जरव से अटो कर दिय है मतलब कि लेफ्ट और रहाइट से मार्जन को ऑटो किया है तो वो सेंटर में हो गया वो प्र हम करते हैं छेंप जो है जदुद अप्रोच है वो इंशाल्ला हम पढ़ेंगे फॉरन बाद ही पढ़ेंगे इस चैप्टर गेम अच्छा आई इंटरेट एक्स लोड़ा 6 का बॉक्स मॉडल क्या है ठीक है तो ये हमें लिखा वे रोने बस इंटरेट एक्स लोड़ा 6 तो खेर बहुत ही पुरान हो गया तो इसको हम स्किप करते हैं कभी भी अगर ज़रूरत पढ़ गए इस इंटरेट एक्स लोड़ा 6 की तो यहां पर लिखा वे आकर देख लेना अच्छा चेंज डिस्प्ले इन लाइन या ब्लॉक कोई भी इन लाइन ऐलिमेंट हो उसको मैं सी एसेस के जरीए ब्लॉक ऐलिमेंट बना सकता हूँ ठीक है अच्छा इसी तरह से कोई भी अगर इन लाइन ऐलिमेंट है उसको मैं ब्लॉक बना सकता हूँ तो ब्लॉक को मैं इन लाइन बना सकता हूँ ठीक है दोनों वाइस वरसा है अच्छा लेकिन आम तोर पे हम क्या करते हैं अगर किसी block element को हम inline बनाते हैं तो हम लिखते है inline block अच्छा inline block क्या करता है inline block ये करता है कि just वो जो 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 इसकी वो है ना कि मेरी line में कोई और नहीं आएगा और मैं किसी line में और जीज खतम कर देता है ठीक है उसके रवाब block level के कुछ और भी properties होती है उसको वो carry करके रखता है उसको वो खतम नहीं करता है ठीक है तो हम कभी भी इसको inline बिल्कुल नहीं बनाते हैं हम inline block बनाते हैं आम तर पर अचा और हम none भी कर सकते हैं नन करने से क्या होगा वो डिस्प्ले नन से वो आइटम ही घायब हो जाएगा, इसी तरीके से हम आ सकते हैं, विजिबिलिटी करके एक प्रॉपर्टी है, विजिबिलिटी में क्या होता है, दो ही वैली होंगी, विडन होगा या विजिबल होगा, बाइ डिफॉल्ट तो यहां पर यहोई सर्विसेज बिल्कूल भी नजर ही नहीं आ रहा है डिस्पले नं से बिलकुल गायभ होगया। on other hand visibility hidden जब इस ने लगाया रही है इसी चीज़ पर तो यहां पर नए उसकी जगह आ रही है लेकिन वो element नजर नहीं आ रहा है element ने लेकिन जगा यहाँ पर ली वी है तो यह difference आपका display none में और visibility hidden में ठीक है इन दोनों की जरूरत आपको पढ़ती है और दोनों की जरूरत पढ़ने पर आप क्या करते हैं दोनों को accordingly इस्तमाल करते होते हैं एसा नहीं है कि एसा कोई rule of thumb नहीं हमेशा अपने लगाना है कभी भी none या हमेशा none लगाना ऐसा कोई rule नहीं है case to case वैरी करेगा जहां पर आपको hidden की जरूरत होगी वहां पर आपने hidden लगाना है अच्छा बॉर्डर पर आप इमेज भी अप्लाए कर सकते हैं एक तो जैसे बॉर्डर के स्टाइल थे ना कि डबल है डॉटेड है इसारे इसी तरह बॉर्डर पर आप इमेज भी अप्लाए